हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। आप सबकी दुआओं से मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो जी आज थोड़ा सा लेट हो गई मेरी वीडियो आने में, और क्योंकि आज मेरे बेटे का रिज़ल्ट था तो थोड़ा सा वहाँ पे टाइम लग गया, और माशाअल्लाह अल्लाह ताला की दुआ से वो जो है वो अच्छे मार्क्स लेकर पास भी हो गया है। आ, तो चलिए जी शुरू करते हैं वीडियो को। और वीडियो जाहिर सी बात है गुटखा भिखारन के ऊपर ही होने वाली है, उस घटिया औरत के ऊपर। और एक और बात मैं आप लोगों को क्लियर कर दूं, खासकर ये नाजू सिस्टर को, क्योंकि मैंने कल उनका एक वो देखा, मैसेज देखा अपनी उसमें, क्योंकि वैसे वो मेरे किसी मैसेज वगैरह का रिप्लाई नहीं दे रहे थे, लेकिन आ, कल मेरी वीडियो में उनका comment आया है, तो वहाँ पर वो कह रही हैं कि मेरा नाम लिया जा रहा है और मेरे को फंसाया जा रहा है, मेरे ऊपर बात आ जाती है हर बार। तो ऐसा नहीं है, ठीक है। मैं आ, मतलब मेरी तरफ से आपके लिए कुछ भी नहीं है। मैं पहले ही बोल चुकी हूँ कि महा का और नाजू का इन सब चक्करों से कोई लेना देना नहीं है, ये मेरा अपना पर्सनल मैटर है जो भी है। और वो जो गुटखा भिखारन बोल रही है ना मास्टरमाइंड मास्टरमाइंड करके, तो मैं वो चीज़ समझ गई कि शायद वो आपको बोल रही है और शायद आप इसीलिए परेशान हो रहे हो और आपने मेरे को comment किया आके। लेकिन प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट है कि आप एक बार मेरे साथ इंस्टाग्राम पे बात करो। इसके साथ ही आ, मैं ये भी बता देना चाहती हूँ उस गुटखा भिखारन को कि नाजू का इस चीज़ से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। मास्टरमाइंड जो है वो कोई भी नहीं है। जहाँ तक मुझे लगता है तो उसी के लिए बोल रही है। क्यों? क्योंकि मैंने अपनी वीडियो में ये बात बोली कि भाई नाजू के टाइम से मुझे तेरे ऊपर खुंदक है, ठीक है। तो हाँ, मेरे को उस टाइम पे थी दिक्कत तुझसे, क्योंकि तूने आ, उसके लिए और उसकी बेटी के लिए, उसके घर वालों के लिए, उसके अब्बा के लिए क्या क्या कुछ नहीं तूने बोला है, बहुत कुछ तूने बोला था, ठीक है ना, उसके पूरी फैमिली के लिए नाजू की। तो इसीलिए मुझे दिक्कत थी तुझसे। लेकिन जब तूने अच्छाई का चोला पहना ना, एक डेढ़ साल से जो तूने ये गंदी लैंग्वेज यूज़ करना बंद कर दिया, अच्छी अच्छी बातें करने तू लग गई, तो मेरे को लगा कि चलो इंसान सुधरता है, इंसान को सुधरने का मौका देना चाहिए, ठीक है। तो लेकिन वो कहते हैं ना कि इंसान की फितरत तो कभी नहीं जा सकती, तो वही हिसाब तेरा था कि तूने जो एक डेढ़ साल तक सिर पे दुपट्टा लेकर ये वो ये सब जो ढोंग किया, जो नाटक किया अच्छा बनने का, वो सिर्फ और सिर्फ एक नाटक ही था, ठीक है। और रही बात कि नाजू मेरे को वीडियो बनाने के लिए खड़ा करेगी, तो मेरी बात सुन ले, अगर वो ऐसी होती ना, नाजू ऐसी होती और उसने वीडियो बनवानी होती तो वो डेढ़ साल पहले ही बन जाती, जब तू इतना बकवास कर रही थी सोशल मीडिया पर बैठकर उसके लिए। उसने उस टाइम पे नहीं किसी को वीडियो बनाने के लिए बोला, तो वो अब क्या बोलेगी। और उस टाइम पे मेरे को तो छोड़, उसके अलावा भी बहुत सारे लोग ऐसे थे जो उसके लिए वीडियो बनाने के लिए खड़े थे उस टाइम, ठीक है ना। उन सबको उसने मना किया कि नहीं तुम लोग कोई वीडियो नहीं बनाओगे। मैंने पूछा था सिस्टर मैं सपोर्ट करती हूँ, मैं वीडियो बनाऊंगी, आप बोल लो खुलकर।
मना किया कि नहीं मुझे किसी से कुछ नहीं करना है, ये मेरी लड़ाई है, मैं इसको खुद हैंडल करूंगी, ठीक है। जो भी वो मैटर चला हुआ था उस टाइम पे, पहले वो बोल रही थी, उसके बाद तू आ गई उसकी सपोर्ट में, उससे पैसे खाकर, ठीक है। तो उस टाइम पे नहीं बोला उसने, तो वो अब क्या बोलेगी किसी को कि तुम भाई मेरा बदला लो, तुम मेरा वो करो, है ना। ऐसा तो कुछ नहीं है जो भी है, क्योंकि मैंने देखा है तेरा वो जो करके आई थी तू वहां पर comment. और <clears throat> इसके साथ ही मैं बता दूं कि उस टाइम पे सत्तानी के ऊपर ना बहुत सारे लोग वीडियो बनाते थे, कम से कम भी 15-20 यूट्यूबर थे जो मिलकर काम करते थे और वीडियोस बनाते थे। और उसमें से कुछ नाम तो मैं तेरे को गिना देती हूँ जो नाजू सिस्टर के लिए जो थे वो वीडियो बनाने के लिए तैयार थे, उस टाइम खड़े थे। ईरम सिस थी, हुरिया सिस थी, सोनी सिस्टर थी, आ, अपना शबनम सिस्टर थी, उसके बाद महा भी थी, उसके बाद सक्सेस सिस्टर थी, ठीक है ना, फौजिया सिस्टर थी, यासीन भाई थे, बहुत सारे लोग ऐसे थे जो उनके लिए खड़े थे। यहाँ पे मैं किसी के चैनल का नाम नहीं लूंगी क्योंकि मुझे पता है ये घटिया औरत उनके चैनल पर जाकर चेक करेगी। और माशाल्लाह आज इन लोगों में से ना मतलब कई चैनल्स ऐसे हैं जिनके हंड्रेड के, टू हंड्रेड के ऐसे व्यूज आते हैं। <clears throat> तो उस टाइम पे उसने नहीं बोला किसी को वीडियो बनाने के लिए, तो आज क्या बोलेगी वो, ठीक है। मेरा जो तुझसे था ना, मेरा पर्सनल था, और पर्सनल भी ये नहीं है कि पहले का था, मैं पुरानी बातें भूल चुकी थी क्योंकि अपने दिल में ऐसा नहीं है। अब हमारे मतलब मेरे उसमें ना <clears throat> life में जलन नाम का तत्व कभी है ही नहीं। हमारे माँ बाप ने ऐसा सिखाया ही नहीं कि तुम किसी से जलो। हमारे माँ बाप ने ये सिखाया है कि कोई अच्छा कर रहा है तो तुम उसकी रीस करो, तुम भी उसकी तरह मेहनत करो, तुम भी उसकी तरह आगे बढ़ो, किसी से जलो मत। ये ये हमारे माँ बाप ने तरबियत दी है हमें, ठीक है ना। हमें किसी तेरे दस चैनल चले, तेरे दो चैनल चले, तेरे वैसे तो दो से ज्यादा ही हैं तेरे चैनल, ठीक है, जितने भी चले हम लोगों को कोई दिक्कत नहीं है। और एक और बात तू ये कह रही थी ना बार बार कि मुझे यूट्यूब से हटाना चाहते हैं, मुझे ये करना, मैं नहीं हटाना चाहती बहन। बहन तो चल तुझे छी क्या ही बोलूं मैं, मैं नहीं हटाना चाहती। मैं नहीं चाहती कि तू यूट्यूब छोड़ कर जाए, मैं नहीं चाहती कि तेरा चैनल बंद हो जाए, ठीक है। मैं सिर्फ इतना ही चाहती हूँ कि ये जो तूने शुरुआत करी थी ना दोगलापंती की, मैं सिर्फ वही पब्लिक को दिखाना चाहती थी कि दोगला कौन है, ठीक है। ये टोंट मारना वीडियो के थ्रू, पीठ पीछे जाकर किसी से कुछ कुछ बोलना, मेरे लिए मेरे तक वो बातें पहुंची है, मुझे पता चला है तभी मुझे गुस्सा आया है ना, ठीक है ना। इसीलिए मैं बैठी वीडियो बनाने, नहीं तो मुझे शौक नहीं था। वो जो तुमने, अगर तुझे वही बात है ना कि दिक्कत थी ना तुझे, तो सीधा आके मुझसे बात कर लेती। तू वीडियो में बैठ के ये इसकी चाट रही है उसकी चाट रही है, ये बातें नहीं करती ना तो मैं कभी तेरे लिए वीडियो बनाती भी नहीं, ठीक है ना। और अभी भी तू बोल रही है ना कि मैंने दो कुतिया को रखा है भौंकने के लिए, तो बेटा तेरी जैसी लैंग्वेज अगर बोलने पर हम उतर आए ना तो शायद तेरे कानों से खून निकल जाए, ठीक है। बट बात वो है ना कि हमारी तरबियत, हमारी परवरिश हमें ये वो नहीं देती, इजाजत नहीं देती वो सारी चीजें करने के लिए।
और अभी जो तू चुप हुई है ना, पता है क्यों हुई है? कोई और होता तो तू चुप नहीं होती, यहाँ पर सामने मैं हूँ इसलिए तू चुप है। क्यों चुप है? क्योंकि तू मेरे बारे में कुछ भी नहीं जानती। अगर तू जानती होती ना मेरे बारे में, मेरी पर्सनल लाइफ के बारे में या कुछ भी, तो तू आज बैठ कर ना पता नहीं क्या क्या बकवास कर रही होती, लेकिन तू जानती नहीं कुछ भी। तू सिर्फ गालियां निकाल सकती है मुझे, या फिर कुछ भी अपनी तरफ से मनगढ़ंत कहानियां बना सकती है, उतना ही। वो तेरी फितरत है, वो तेरी परवरिश है, तेरी औकात है उतनी कि लोगों को बदनाम करना, कभी कुछ बोलना कभी कुछ बोलना, किसी के बारे में कुछ भी नहीं जानती बट फिर भी बहुत कुछ बोल देगी, और बोलेगी ऐसे कि जैसे पता नहीं कितना जानती है तू किसी के बारे में। और आज तो तू ये बोल रही है ना कि तूने भौंकने के लिए रखा हुआ है, तो तू भी तो भौंकती ही है ना लोगों के लिए। अफरोज के लिए तू भौंक रही है, नाजिया आपा के लिए तू भौंकती है, उनके परिवार के लिए तू भौंकती है, उससे पहले सत्तानी के लिए तू भौंकी नहीं भौंकी, तो वो लोग भी तो यही बोलते होंगे ना, हम लोग रिएक्शन देते हैं तो हम लोगों को वो लोग भी यही बोलते होंगे ना भी हमने रखा है भौंकने के लिए, तो तू भी तो उसी में शुमार है ना, जो तू नाम हमें दे रही थी, तू भी तो वही है ना, ठीक है। और रही बात आगे वीडियो बनाने की, तो देख इतना फ्री टाइम तो मेरे पास भी नहीं है। और जो तू बोल रही है ना कि इन लोगों के पास कंटेंट नहीं है, ये नहीं है, फलाना नहीं है, ढमका, भले ही कंटेंट ना हो, वीडियो बनाने के लिए बहुत कुछ है, लेकिन अगर तेरी नजर में कंटेंट नहीं है, भले ही कंटेंट ना हो, लेकिन तेरी जैसी घटिया औरत और तेरी जैसी गंदी औरत के ऊपर तो बात करके मैं अपना चैनल खराब नहीं करना चाहूंगी, ठीक है। और सच्चाई जो मुझे लानी थी ना वो मैंने लाके रख दी कि दोगला कौन था। तूने अपने अपने सब्सक्राइबरों को तो तू मुकर रही है ना कि मेरा बोलने का कॉन्टेक्स्ट क्या था, ये था, ठीक है, लेकिन क्या बोला था, किस तरीके बोला था, वो तो मुझे पता है ना। जिस पब्लिक को सोच समझना होगा वो समझ लेगी, जिसको नहीं समझना होगा वो ना समझे। मुझे किसी से कोई लेना देना, मुझे सिर्फ अपने व्यूअर्स को बताना था, ठीक है, कि जो ये बहुत अच्छी बनती है, बहुत दिखावा करती है, है ना। अभी तो तुझे बहुत अल्लाह अल्लाह याद आ रहा है, लेकिन कम से कम अगर तू उस उसमें गई। और तूने एक और बात क्या बोली कि हिंदू जलते हैं तुझसे, हिंदू ही मेरे खिलाफ, ये तेरी गलत फहमी है। वसीम भाई हिंदू नहीं है, मीनाज खान वो करके आईडी आई थी जिससे तूने पैसे मांगे हैं, वो हिंदू नहीं है, और भी बहुत सारे रुखसाना सिस है, वो हिंदू नहीं है। कितने ही ना जाने मुस्लिम ऐसे हैं जो तेरे को बोलते हैं। हिंदू तो चलो मैं और नीता आंटी होगी, उसके अलावा कितने मुस्लिम तेरे को गालियां देकर जाते हैं, वो मुस्लिम ही हैं, ठीक है। हम लोगों को कोई दिक्कत नहीं है कि तूने इस्लाम अपनाया, तू उस धर्म में गई, हमारी तरफ से तू कुएं में जा, हमें कोई लेना देना नहीं है, हमें कोई फर्क भी नहीं पड़ता, तो हमारी लाइफ में एग्जिस्ट ही नहीं करती, ठीक है। सिर्फ इतना ही था, ठीक है। यूट्यूब का था, बातचीत हो जाती थी कभी कभार बीच में, और ऐसा तो नहीं है कि मैंने ही मैसेज करे, तू भी सजेशन लेने आती थी ना कि सिस्टर ये स्किन केयर की तरफ से मुझे ये आया है वो आया है, आप बताओ ना क्या है, कितना पैसा मांगू। तूने भी तो फ्रेंड समझ के ही बात करी थी। और हाँ, तूने एक और बात बताई कि जो मेरे लिए इतनी खुन्नस रख सकता है वो मेरे लिए अच्छा कैसे बोल सकता है या मेरा अच्छा कैसे सोच सकता है। तो सोच सकता है क्योंकि हमारे अंदर इंसानियत है, तेरे अंदर इंसानियत नहीं है। तेरे लिए सिर्फ ये चीज़ मायने रखती है, हमारे लिए इंसान भी मायने रखता है, इंसानियत भी मायने रखती है। अगर कोई माफ़ी मांग के या सॉरी बोल के आए, उस दिन तूने सॉरी का मैसेज किया था ना, मेरी नेक्स्ट वीडियो आ जाती ना तो मैं कहती भी तेरा जूता और मेरा सिर होता अगर मैं नेक्स्ट वीडियो डालती। लेकिन तूने वो सॉरी का मैसेज करने के बाद तू एक बार कंफर्म कर लेती, मैंने तेरे को मैसेज किए थे कि मैं बिजी हूँ बाद में बात करूंगी, लेकिन तू कॉल करना तूने नहीं छोड़ा। और दोपहर को तेरी वीडियो आई, दोपहर को तेरी वीडियो आई तो तूने तो क्या क्या नहीं बोला, बोला ना। तो अगर तू सच में ही सॉरी फील करती ना तो तू वो वीडियो में नहीं बोलती। जब वो तूने तेरी सेकंड वीडियो आई है ना उसके बाद ही मैंने वीडियो बनाई है। जब भी शुरुआत हुई है तूने ही करी है, हमेशा मैं तेरे लिए सपोर्ट में ही खड़ी रही हूँ, ठीक है। जबकि पता भी था कि तू गलत है। कितनी वीडियोस ऐसी होती हैं जहां पर तू मनगढ़ंत कहानियां बनाकर लोगों को चिपका देती है कि इसका ये है उसका वो है, ठीक है। लेकिन कितना तूने झूठ सच झूठ अपनी तरफ से कहानियां बना बना के डाला है। और सिर्फ यही नहीं, तो दूसरों को कह रही है ना कि लोग ऐप का प्रमोशन करने के पैसे लेते, तूने तो वीडियो तक बनाने के पैसे लिए। रंटाक शेख से कितने पैसे लिए थे भूल गई क्या? रंटाक शेख से भी पैसे लेती थी ना सत्तानी की वीडियो बनाने के लिए कि पहले फर्स्ट पेमेंट गूगल पे करो और उसके बाद वो करो, उसके बाद मैं वीडियो बनाऊंगी। और भी पता नहीं कितने लोग हैं, मुझे सबका नाम पता है, मैं यहाँ पे किसी का नाम नहीं लेना चाहती हूँ। और खैर उस चीज से मुझे दिक्कत नहीं है यार, तेरी लाइफ है, तू चाहे मांग के खा चाहे कमा के खा, वो तेरा अपना वो है। लेकिन लोगों को धोखे में तो रख नहीं रख। और अगर तू किसी से आ, बात कर रही है, किसी को तू बहन बोल रही है, मेरे मुंह पे तू मुझे बहन बोल रही है और पीठ पीछे तू जाकर चुगलियां कर रही है, चुगलियां भी छोड़ो यार, क्या कितना गंदा नहीं बोला तूने। अपने मन पे अपने दिल पे हाथ रख के सोच लेना कभी। मेरी तेरे से कोई वो नहीं, बहुत ज्यादा कोई पर्सनल बहुत हाई लेवल की कोई दुश्मनी नहीं है, मेरे को कोई लेना देना ही नहीं है तुझसे, ठीक है। लेकिन जो कुछ तूने बोला ना जा जा के, तो सोच अगर यही सारी चीजें मैं बोलती या कोई और तेरे बारे में बोले और तेरे को पता चले किसी और से, तो तू नहीं बौखलाएगी क्या कि मुंह पे तो बहन बहन बोल रही है और पीठ पीछे क्या कर रही है।
चलो जी, मेरा इतना ही था कि मेरे को इसको एक्सपोज करना था, ठीक है, वो मैंने कर दिया। मैंने विद प्रूफ भी किया, आप लोगों को प्रूफ भी दिखा दिए। और वो, वो जो कह रही थी ना कि उसने प्रूफ दिखाए, तो वो बेवकूफ़ है। उसमें उल्टा मैं उसको समझा रही हूँ, मैंने उसको बोला है कि भाई वो चीज़ फ्रॉड है, तू मत करियो, अपना चैनल ख़राब मत करियो, अपने पैसे मत डुबाइयो, ठीक है। तो मैंने उसमें फ्रॉड से ही इसको बचाया था, लेकिन इसकी समझ से बाहर है, इसको कोई लेना देना नहीं है। और एक बार और बार लास्ट टाइम मैं दोबारा बोल रही हूँ कि इन सब चीज़ों में नाजू इंडियन ब्लॉगर का कोई लेना देना नहीं है। अगर उसने ये सब करवाना होता तो डेढ़ साल पहले ही वो करवा लेती, लेकिन उसकी ऐसी फितरत नहीं है, ठीक है, उसका ऐसा वो नहीं है। और रही मेरी बात, तो बात वही आती है कि मैं किसी को छेड़ती नहीं, और कोई छेड़े तो फिर छोड़ती नहीं, बात सिर्फ इतनी ही है, ठीक है। और अगर तेरे जैसी के अंदर ईगो भरा हो सकता है तो फिर हमारे, हमारे जैसों के अंदर तो सोच के कितना ईगो होगा, कितना क्या होगा। जब मु-, जब मेरे कानों तक बातें पहुंची है ना, जो तूने ये हिंदू हिंदू बोल के तूने गालियां निकाली है और क्या क्या बोला है, ठीक है ना, तो यही वजह थी कि मैं तेरे पीछे पड़ी और तेरे लिए वीडियो बनाई। एंड अदरवाइज ऐसा कुछ है नहीं मेरे को, मेरी तरफ से तू भाड़ में जाए, मेरे को क्या लेना देना तुझसे, ठीक है ना। चाहे तू मांग के खाए, चाहे भीख मांगे सड़कों पर सिग्नल पे बैठ जाए, मेरे को क्या लेना देना, जो मर्जी कर भाई, तेरी लाइफ है, ठीक है। और रही बात, मैं देख अभी भी मैंने सिर्फ ऑफिशियल बात ही करी है, जो तूने छेड़ी थी वही करी है, मैं तेरी पर्सनल लाइफ में नहीं घुसी हूँ। रही बात, सिर्फ मैंने एक ही टॉपिक में उठा के लेके आई हूँ तेरी पर्सनल लाइफ से, वसीम भाई का, वो भी सिर्फ इसलिए क्योंकि जो भी था कुछ रीजंस की वजह से, ठीक है ना। और ऐसे बहुत सारे बहुत कुछ पड़ा हुआ है, ऐसा नहीं है कि नहीं पड़ा है, लेकिन बात वही है कि मैं डालना नहीं चाहती यहाँ पर, क्योंकि जिन लोगों को तेरी फितरत पता चल गई है उनको पता चल ही गई है, उनकी आंखें खुल चुकी हैं। तो बस आज की वीडियो में इतना ही, मैं ज़्यादा कुछ नहीं बोलूँगी। और मैं अभी भी नाजू सिस्टर को यही बोलूँगी, अगर मेरी वीडियो देख रही है तो प्लीज़ मेरे साथ बात करो व्हाट्सएप पे। और इन लोगों ने तो मुझे समझाया ही है हमेशा, महा ने क्या, जब मुझे ये बात पता, पता चली कॉपी वाली, तब भी मैंने महा को बोला कि मैं फिर देख ले, फिर तो मतलब नाजू को बोला मैंने कि ऐसी ऐसी बात है और मैं बोलूँगी, तब भी इन लोगों ने यही समझाया था कि नहीं यार मत करो ये सब कुछ, सोशल मीडिया पर अच्छा नहीं होता, ये है वो है, ठीक है ना। बट नहीं, वो जो वीडियो थी ना तेरी आंखें दिखाने वाली और उंगली दिखाने वाली, उसने माइंड सटका दिया मेरा, नहीं तो इतनी आगे तो मैं आती भी नहीं। और अभी भी मैं लास्ट टाइम बोल रही हूँ, ये मत सोचना कि तेरे से डर गए या तू, तू चुप होगी तो इसलिए नहीं बोल रही हूँ, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। क्योंकि हिमाचली को चलाने वाला आज तक कोई पैदा नहीं हुआ कि किसी के दिमाग से मैं चलूंगी कि तू मुझे पोक करेगी तो मैं पोक होऊंगी, तू चुप हो जाएगी तो मैं चुप हो जाऊंगी, ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं हमेशा अपने माइंड की और अपने मन की करती हूँ, ठीक है। जो मुझे ठीक लगता है मैं सिर्फ वही करती हूँ। मुझे लगा कि तुझे जवाब देना चाहिए, क्योंकि शायद तेरे दिमाग में ये गलतफहमी थी कि भाई तेरे आगे कोई बोल नहीं सकता, तो ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। और अब मैं ये बोल रही हूँ कि आने वाली तेरी किसी भी वीडियो में, क्योंकि तू बेशक कंटेंट और डाल रही है, तू चाहे नूर का डाले, चाहे जीनी का डाले या अफरोज़ का डाले, लेकिन तू जो बीच बीच में टॉन्ट मार रही है वो टॉन्ट आने नहीं चाहिए। अगर वो टॉन्ट आए, अब तू बोलेगी कि वो मैंने तेरे को ब-, मारे ही नहीं, मैं तो किसी और को मार रही हूँ, तो नहीं, जिसको तुझे मारने है ना, नाम लेकर मार, ठीक है, कुछ भी नाम रख ले, बंदे का नाम लेकर मार, लेकिन मेरे लिए टोंट नहीं आने चाहिए। अगर मेरे को लगा कि कोई भी टोंट मेरे लिए है तो फिर मेरी वीडियो में भी टोंट आएंगे, ठीक है ना। अभी मैं इस चीज़ को यहीं पर ख़त्म कर रही हूँ क्योंकि मुझे इस चीज़ को आगे नहीं बढ़ाना है, मुझे अपना भी कंटेंट देखना है, ठीक है। और इतना नहीं है कि भाई म-, हम, हम तेरी जैसी लैंग्वेज तक पहुँचे जाकर, इस लेवल तक हम नहीं जा सकते। तो इस टॉपिक को मैं यहीं पर ख़त्म कर रही हूँ, लेकिन आइंदा अगर मेरे कानों तक कोई भी बात पहुंची ना तो फिर देख लेना, तू अपने रास्ते मैं अपने रास्ते, बस, ठीक है। और चलिए जी, हो सकता है मेरे बहुत सारे सब्सक्राइबर को जो है अब ये बात बुरी लगेगी कि मैंने बोलना बंद कर दिया, लेकिन मेरी एक आदत है शुरू से ही कि जो बोलो सच बोलो, अपने मन से कुछ भी मत बोलो, बना बना कर कुछ भी मत बोलो, ठीक है। अ, आज तक मतलब जितना भी मैंने रिएक्शन दिया है, जब भी मुझे एक भी बात अगर मुझे पता चली कि मैं कहीं पर गलत हूँ और ये बात मैंने गलत बोल दी है, ऐसा नहीं था, तो मैंने अपनी नेक्स्ट वीडियो पर हमेशा माफ़ी मांगी है, चाहे फिर वो सायरा सत्तानी हो, ठीक है ना, चाहे फिर नाजिया आपा हो, चाहे कोई भी हो, किसी भी उसमें मैं हमेशा तैयार रहती हूँ अपनी गलती स्वीकारने के लिए। तो शायद आज की वीडियो में भाषण ज़्यादा हो गया, आप लोग देखोगे नहीं, तो <laughs> चलिए जी, मेरे बोलने का मतलब यही है कि जो सही है उसको सही बोलो, जो गलत है उसको गलत बोलो, बस इतना ही है। ये नहीं है कि हम रिएक्शन दे रहे हैं तो तुम किसी की पर्सनल लाइफ में घुस जाओ, तुम किसी का, उम, कौन क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा है उस पे चले जाओ। हाँ, जो वो लोग व्लॉग में दिखा रहे हैं ना, अगर वहां पर देखकर आप लोगों को कुछ लगता है उस चीज़ के ऊपर बोलो, उस चीज़ के ऊपर रिएक्शन दो। कुछ गलत कर रहे हैं उस चीज़, उस चीज़ के ऊपर रिएक्शन दो। अब सायरा सत्तानी ना जाने कितनी चीज़ें गलत करती है तो लोग बोलते हैं उसके लिए, वही बात होती है, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो शायद बहुत ज़्यादा लंबी होगी है, आज की वीडियो में इतना ही, और ये भी हो सकता है आज की वीडियो बोरिंग हो, बट देख लेना। अ, और मिलिए, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप सब अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।